देखिए, लीव इन कैशमेंट और ग्रेच्युटी को लेकर काफी ज्यादा हताश पेंशनर्स नजर आ रहे हैं, क्योंकि ये वित्तीय लाभ इन्हें नहीं मिल रहे हैं। बिजली बोर्ड के पेंशनर से जुड़ी जानकारी लेकर हम आए हैं। ये हमीरपुर में आज इनकी ओर से सम्मेलन आयोजित किया गया, जिसमें इनका कहना था कि मौजूदा समय में जो प्रबंध निदेशक हैं, उन प्रबंध निदेशक के पद पर भी यहाँ स्थायी नियुक्ति नहीं की जा रही है और जिन्हें अभी यहाँ ये जिम्मेदारी दी भी गई है वो बखूबी इसे नहीं निभा रहे हैं। पिछले एक साल में गलत नीतियां बिजली बोर्ड में लागू की गई, जिस वजह से वित्तीय घाटा बिजली बोर्ड को हो रहा है। और दूसरी बड़ी बात यह है कि पूरी तरह से जो आर्थिक ढांचा है वो भी डगमगा गया है। कर्मचारियों को, पेंशनर्स को ही इन समस्याओं से रूबरू होना पड़ रहा है। एक और तो कर्मचारियों के लिए अभी तक ओपीएस बहाल नहीं की गई है, जो पेंशनर्स हैं उन्हें ग्रेच्युटी, लीव इन कैशमेंट के जो वित्तीय लाभ है वो नहीं दिए जा रहे हैं, जिस वजह से दरबदर की ठोकरें इन्हें खानी पड़ रही है और ज्यादा समय तक ये बर्दाश्त नहीं करेंगे, सड़कों पर उतरेंगे अगर जल्द से जल्द यहाँ सरकार की ओर से कोई डिसीजन नहीं लिया जाता। दरअसल मानना इनका ये है कि एक बार अगर प्रबंध निदेशक के पद पर स्थायी नियुक्ति हो जाए तो फिर ये समस्याएं खत्म हो जाएंगी। मौजूदा समय में जो अधिकारी हैं, कर्मचारी भी उनसे परेशान हैं और पेंशनर्स भी उनसे काफी ज्यादा परेशान चल रहे हैं, तो इसलिए वहां स्थायी नियुक्ति होनी चाहिए। अस्थायी तौर पर जब नियुक्तियां होती हैं तो इसी तरह की परेशानियां हर बोर्ड और निगम को झेलनी पड़ती है। आज सम्मेलन में दरअसल इन्होंने अपना रोष दिखाया है। हमीरपुर जिला में पानी के सैंपल फेल होने का मामला सामने आया है। दरअसल क्योंकि हमीरपुर में कुछ एक पंचायतें ऐसी हैं जहां पर डायरिया बहुत तेजी से फैल रहा था, जिसके बाद पानी के सैंपल लिए गए थे। लगभग एक दर्जन के करीब ये विभाग की ओर से पानी के सैंपल लिए गए, जिसमें चार सैंपल फेल बताए गए हैं और स्वास्थ्य विभाग ने जल शक्ति विभाग को चिट्ठी लिख ये स्पष्ट किया है कि जल्द से जल्द इन सोर्सेज को बंद किया जाए या फिर इनके सैंपल्स अब अगली बारी के लिए सुधारे जा सके, इस पर कदम उठाए जाए। इसमें दरअसल जल शक्ति विभाग के भंडारण टैंक के भी दो सैंपल खराब निकले हैं और दो हैंडपंप का पानी भी दूषित पाया गया है। तो इसीलिए जल शक्ति विभाग हमीरपुर को यह पत्र अब जारी हो चुका है कि इन सोर्सेज को सही किया जाए और अभी मौजूदा समय में पानी की सप्लाई भी इन सोर्सेज से बिल्कुल पूरी तरह से बंद होनी चाहिए। डायरिया क्योंकि फैल रहा था उसके बाद ये कदम उठाना पड़ा और देखिए एक, एक दर्जन में अगर चार सैंपल फेल यहाँ पर पाए गए हैं तो एक तरह से ही चिंताजनक विषय हम ये कहना चाहेंगे। दूसरी ओर धर्मशाला में सीयू कैंपस पर लड़ाई और ज्यादा तेज हो गई है। एबीवीपी के कार्यकर्ताओं की ओर से या छात्र संगठन हम कह लें इनकी ओर से घेराव किया गया है वहां पर वीसी का, जो कि एसपी बंसल है। सीयू के कुलपति का इन्होंने आज घेराव किया और कारण फिर से वही गिनवाए गए हैं जो कि इससे पहले भी छात्र संगठन वहां पर बार बार गिनवाते नजर आए हैं। मूलभूत सुविधाओं से ये वंचित रह रहे हैं, शौचालय, पार्किंग जैसी सुविधाएं वहां पर नहीं हैं और सबसे मुख्य मुद्दा ही ये है कि किराए के भवन में अभी वहां सीयू का कैंपस चलाया जा रहा है, जो कि बिल्कुल भी ठीक नहीं है। तो इस समस्या का निवारण जल्दी किया जाए, शौचालय का प्रबंध इनके लिए किया जाए, पार्किंग भी होनी चाहिए। और सबसे बड़ी समस्या ये है कि नए कोर्सेज शुरू कर दिए गए हैं लेकिन कक्षाएं उनकी लग नहीं रही है, तो खाली नाम के लिए नए कोर्सेज शुरू हुए हैं। इन बातों से छात्र काफी ज्यादा परेशान हैं, इसलिए इन्होंने कुलपति एसपी बंसल का आज घेराव किया था। आश्वासन इन्हें दिया गया है कि जल्द से जल्द इन सभी समस्याओं को खत्म करने की कोशिश की जाएगी। हालांकि कब तक हो पाता है ये देखना होगा, क्योंकि पॉलिटिकली भी ये मुद्दा देखिए काफी बार उठाया गया है। सेशन में भी ये मुद्दा बहुत बार गूंजा है। किराए के भवन में जो अभी विश्वविद्यालय चलाया जा रहा है, इस पर राजनीति हमें अक्सर गर्माती हुई नजर आई इस सेशन के दौरान भी। और अब इस समस्या का निवारण कितनी जल्दी किया जाता है ये देखना काफी ज्यादा रोचक रहने वाला है। अभी आचार संहिता क्योंकि लागू हो गई है, जिस वजह से कई भर्तियां लटक गई हैं। पिछले कल बारीकी से हमने आपको भर्तियों से संबंधित जानकारी दी थी कि कितनी भर्तियां लटक गई है और क्या-क्या उसमें कारण रह रहा था जिस वजह से लेट हो गया, और अब तो कोड ऑफ कंडक्ट लग गया है तो जून तक का इंतजार करना होगा। लेकिन यहाँ कुछ एक नियुक्तियां भी लटक गई हैं। ये आयोग से जुड़ी जानकारी हम आपके लिए लेकर आए हैं। राज्य महिला आयोग में पिछले दो साल से अध्यक्ष का पद खाली चल रहा है, जिस वजह से महिला उत्पीड़न के मा-, मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। और जब भी इन मामलों की तादाद महिला आयोग में ज्यादा हो जाती है तो फिर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में इन्हें रेफर कर दिया जाता है। अभी देखिए मौजूदा समय की बात करें तो राज्य महिला आयोग में सैकड़ों महिला उत्पीड़न के मामले दर्ज किए गए हैं, लेकिन कोई भी निवारण इनका नहीं हो रहा है, क्योंकि इसके लिए अलग से महिला आयोग की अदालत लगती थी और अदालत तभी लगती थी महिला आयोग की जब वहां अध्यक्ष मौजूद हो। दो साल से पद खाली है, अब ये नियुक्ति फिर लटक गई है और जून तक का इसमें इंतजार करना होगा। लेकिन इसी बीच महिलाएं बार-बार न्याय की गुहार लगाने के लिए वहां पहुंचती है, हिंसा उनके साथ हो रही है, उत्पीड़न से वो जूझ रही हैं और इस पर कोई भी नजर नहीं रखी जा रही है। ना ही यहाँ महिला आयोग में अदालतें बिठाई जा रही हैं, ना अध्यक्ष की नियुक्ति, नियुक्ति हो पाई। और अभी इंतजार देखिए अगले तीन से चार महीने तक का और ज्यादा बढ़ गया है। दूसरी बड़ी बात करना चाहेंगे शिक्षण नियामक आयोग की। तो देखिए इस आयोग का गठन ही इसलिए किया गया था ताकि प्राइवेट यूनिवर्सिटीज पर नजर रखी जा सके, लेकिन यहाँ भी छह महीने से अध्यक्ष का पद खाली चल रहा है, जिस वजह से प्राइवेट यूनिवर्सिटीज पर कोई चेक नहीं है। पहले एक के बाद एक जानकारियां हम आपके लिए प्राइवेट यूनिवर्सिटी से संबंधित लेकर आते थे कि कैसे उन पर चेक रखा जा रहा है, कैसे जांच हो रही है, कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज रूल्स फॉलो करने के मामले में दोषी पाई जा रही हैं। लेकिन पिछले छह से सात महीने से ऐसी कोई खबर भी सामने नहीं आई है और संभव कैसे होगा जब वहां पर भी चेयरमैन की नियुक्ति नहीं हो पाई है। तो छह महीने का समय वहां भी गुजर गया है और ये नियुक्ति भी अब जून महीने तक लगभग यहां लटक चुकी है क्योंकि कोड ऑफ कंडक्ट लग गया है।
कुछ एक शिक्षक संगठनों की ओर से विरोध किया जा रहा है समग्र शिक्षा का, और इसलिए ये समग्र शिक्षा का विरोध कर रहे हैं क्योंकि नए नए सम्मेलन अब समग्र शिक्षा की ओर से आयोजित करवाए जा रहे हैं। फरवरी में ये दो सम्मेलन आयोजित करवाए गए, मार्च में फिर पाँच दिन का प्रशिक्षण सम्मेलन रख लिया गया है, जिसमें टीजीटी संगठन की ओर से ये कहा गया है कि अभी ये पीक मंथ इनके लिए और छात्रों के लिए रहता है। वार्षिक परीक्षाएँ हो रही हैं, उसके बाद मूल्यांकन प्रक्रिया भी पूरी करनी है। अगर मार्च में भी अपने दिन ये इसी सम्मेलन में लगाएँगे तो फिर कैसे संचालन करवाएँगे परीक्षाओं का, इनके लिए आना संभव नहीं है। और दूसरी बड़ी बात, फिर चेकिंग भी समय से करनी है। और इस बार तो देखिए स्कूल शिक्षा बोर्ड की ओर से पहले ही तय कर लिया गया है कि 15 मई से पहले रिजल्ट घोषित करना है, तो चेकिंग नहीं हो पाएगी, संचालन नहीं कर पाएँगे परीक्षाओं का अगर इस तरह के सम्मेलन लगातार समग्र शिक्षा की ओर से आयोजित होते रहेंगे। नवंबर या दिसंबर माह में इन्हें आयोजित किया जाना चाहिए था, लेकिन ये जनवरी, फरवरी और मार्च का महीना ढूंढ लिया गया है जो कि छात्रों के लिए और शिक्षकों के लिए एक पीक मंथ है। तो सम्मेलन को अभी कैंसिल किया जाए और इसमें या फिर शिक्षकों को कोई छूट दी जाए, इस मांग के साथ इन्होंने आक्रोश दिखाया है और साथ ही साथ अपनी ये बात इन्होंने शिक्षा विभाग के निदेशक के समक्ष भी रखनी चाहिए है। पूर्व आईएएस के बेटे ने सुसाइड किया है। ये राजधानी शिमला में ही मामला सामने आया है। पूर्व आईएएस अधिकारी अमिताभ अवस्थी के बेटे ने दरअसल सोमवार को रस्सी से फंदा लगाकर आत्महत्या कर ली। छोटा शिमला में इनका आवास है, ब्रॉकहॉस्ट में, वहीं ये मामला सामने आया है। 25 वर्ष का ये युवक बताया जा रहा है। कोई सुसाइड नोट भी नहीं मिला है। ऐसे में कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं कि आखिरकार ये सुसाइड केस ही है या फिर मामला कुछ और है। लेकिन पुलिस की ओर से इसमें अभी पूरी जांच की जा रही है और पुष्टि नहीं हो पाई है कि आखिरकार वजह क्या रही है सुसाइड करने की, या फिर ये मानसिक तौर पर परेशान चल रहे थे। अगर ऐसा भी था तो क्यों था, किस वजह से था। इनके परिवार वाले भी घर पर नहीं थे। अगर हम पूर्व आईएएस अधिकारी अमिताभ अवस्थी की बात करें तो उनकी गैर मौजूदगी में ही उनके बेटे ने सुसाइड अटेम्प्ट किया है। बाकी परिवार के लोग भी बाहर थे। हालाँकि अभी जांच हो ही रही है, उसके बाद पता लग पाएगा कि असली कारण क्या था। और बात अगर हम पूर्व आईएएस अधिकारी अमिताभ अवस्थी की करें तो बीते साल 23 जुलाई को ही ये सेवानिवृत्त हुए थे। हालाँकि अभी परिजनों का इंतजार पुलिस की ओर से किया जा रहा है, हो सकता है उनसे भी कोई पूछताछ की जाए और जो युवक है उसके दोस्तों से भी यहाँ पूछताछ की जा रही है कि कहीं वो किसी बात से परेशान तो नहीं था। देखिए, बागी बड़ी उम्मीद लगाकर बैठे थे कि हो ना हो कोई ना कोई राहत उन्हें सुप्रीम कोर्ट से जरूर मिलेगी, लेकिन ऐसा कुछ होता हुआ भी नजर नहीं आ रहा है। छह बागी विधायक हैं और इनकी ओर से यही सोचा जा रहा था कि जो अयोग्य इन्हें घोषित किया जा किया गया है उस पर रोक लगा दी जाएगी, लेकिन अयोग्य घोषित करने करने की रोक पर से इनकार एक तरह से सुप्रीम कोर्ट ने कर दिया है। अब देखिए, अगर हम आज किस तरह का वाक्य सामने आया है इससे संबंधित आपको जानकारी दें तो छह बागी कांग्रेस विधायकों की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने स्पीकर सचिवालय को नोटिस जारी किया है। कोर्ट ने अयोग्यता पर रोक से इनकार कर दिया है इस बात से ही, क्योंकि काफी ज्यादा उम्मीद लगाकर ये छह बागी विधायक बैठे थे, इन्हें लग रहा था कि रोक इनकी अयोग्य घोषित होने पर यहाँ लगा दी जाएगी, लेकिन इस बात से साफ इनकार सुप्रीम कोर्ट ने कर दिया। उन्होंने खुद को अयोग्य ठहराने के स्पीकर के फैसले को चुनौती दी थी, जैसा कि आप सभी जानते भी हैं। स्पीकर ने चैतन्य शर्मा, सुधीर शर्मा, आईडी लखनपाल, देवेंद्र भुट्टो और राजेंद्र राणा और रवि ठाकुर को बजट के दौरान सदन में न आने के चलते अयोग्य ठहराया है और अब मई के दूसरे हफ्ते में सुनवाई होगी। लेकिन जिस राहत को लेकर ये उम्मीद जता रहे थे वो तो मिली नहीं। अयोग्य इन्हें घोषित किया गया था विधानसभा अध्यक्ष कुलदीप सिंह पठानिया की ओर से एंटी डिफेक्शन लॉ के तहत, क्योंकि ये उस वक्त इन पर फैसला सुनाया गया था, ये गैर मौजूद रहे थे जब फाइनेंस बिल भी पारित हो रहा था और उससे पहले जब हेल्थ मोशन भी लाया गया था तो उस वक्त भी हेल्थ कट मोशन में भी एक तरह से इनकी एब्सेंस पाई गई और इसी बात को मद्देनजर रखते हुए इन पर यह डिसीजन विधानसभा अध्यक्ष ने सुना दिया था। फिर विधानसभा अध्यक्ष के फैसले को चुनौती देने के लिए इन्होंने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा जरूर खटखटाया और उम्मीद ये जता रहे थे कि जो अयोग्य इन्हें घोषित किया गया है उस पर स्टे लगा दिया जाएगा, लेकिन रोक लगाने से इनकार यहां पर सुप्रीम कोर्ट ने कर दिया है। और अब देखिए उपचुनावों को लेकर यहाँ एक तरह से स्थिति स्पष्ट होती हुई नजर आई है, क्योंकि अगली जो सुनवाई है अब समय उसके लिए काफी ज्यादा रह रहा है और उससे पहले ये भी यहाँ बागी विधायकों को तय करना होगा कि उपचुनाव इन्हें लड़ना है या फिर इंतजार करना है। तो अभी एक से दो दिन के अंदर जो भी मूवमेंट्स रहने वाली है, पॉलिटिकल मूवमेंट्स या स्टेटमेंट्स जो सामने आएगी वो काफी ज्यादा महत्वपूर्ण रहेगी। और छह बागी विधायक अब क्या सोच विचार कर रहे हैं इस पर भी हर किसी की नजर बनी हुई है। क्या उपचुनाव अब ये लड़ते हैं, ये भी यहां पर देखिए देखने वाली बात रहेगी। देखिए लोकसभा चुनाव से पहले बड़ी खेप यहाँ शराब की पकड़ी गई है और एक तरह से बड़ी सफलता भी हम कहना चाहेंगे जो कि आबकारी विभाग के हाथों लगी है। आबकारी विभाग की टीम ने ऊना जिला के टाहलीवाल औद्योगिक क्षेत्र में बड़ी कार्रवाई करते हुए शराब उद्योग से चार सौ चौहत्तर पेटियां अवैध शराब बरामद की हैं। और बड़ी बात यह है कि उद्योग के कैंपस में ये पकड़ी गई, लेकिन उद्योग में जो अधिकारी हैं वो इसके दस्तावेज भी नहीं दिखा पाए, जिस वजह से इन शराब की पेटियों को सीज एक तरह से पुलिस ये आबकारी टीम ने कर लिया है। और दूसरी बड़ी बात ये है कि जो फैक्ट्री का कैंपस है उसे भी सीज कर दिया गया है और जो पेटियां बरामद की गई हैं उन्हें भी सीज करने का मामला यहाँ पर सामने आया है। ये जानकारी पहले ही आबकारी टीम को पता लग गई थी, उसके बाद मौके पर ही जैसे वहां टीम पहुंची तो देखा जा सकता है कि चार सौ चौहत्तर पेटियां अवैध शराब की बरामद कर ली गई हैं। अब पता लगा रही है आबकारी टीम की आखिरकार ये सप्लाई कहाँ की जा रही थी और कहाँ से ये शराब की पेटियां मंगवाई गई थी, किसके कहने पर मंगवाई गई थी, कहाँ ले जाई जा रही थी, क्योंकि देखिए दस्तावेज तक अधिकारी इन पेटियों के नहीं दिखा पाए हैं। और लोकसभा चुनाव से पहले जब भी कोई ऐसा वाक्य सामने आता है तो कई तरह के सवाल खड़े होते हैं।
दो रोज पहले मुख्यमंत्री सुक्खू की ओर से उनके सरकारी आवास ओकओवर में बैठक बुलाई गई थी और इसमें उन्होंने कुछ एक नाम शॉर्टलिस्ट किए हैं कि किन्हें प्रत्याशियों के तौर पर चुनावी मैदान में उतारा जा सकता है, क्योंकि अभी दिल्ली में स्क्रीनिंग कमेटी और सेंट्रल इलेक्शन कमेटी की बैठक होनी है, तो उसमें भी लोकसभा चुनाव और उपचुनावों के प्रत्याशियों को लेकर चर्चा होने वाली है। और जो शॉर्टलिस्ट तैयार की गई है ये महत्वपूर्ण रोल निभाएगी, क्योंकि मुख्यमंत्री सुक्खू की अध्यक्षता में देखिए ये शॉर्टलिस्ट तैयार हुई है। तो सबसे पहले तो आपको नाम बता देते हैं अभी तक फिलहाल किन किन कैंडिडेट्स के नाम यहाँ शॉर्टलिस्ट किए गए हैं। इसमें सिटिंग एमएलए विनोद सुल्तानपुरी, ये लोकसभा चुनाव के लिए हम जानकारी दे रहे हैं, जो प्रत्याशी एक तरह से अभी चर्चाओं में है या शॉर्टलिस्ट जो किए गए हैं, तो इसमें सिटिंग एमएलए विनोद सुल्तानपुरी और पूर्व विधायक सोहन लाल, जुब्बल कोटखाई के सरस्वती नगर वार्ड के जिला परिषद सदस्य कौशल मुंगटा और कांग्रेस युवा मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष अमित नंदा का नाम शामिल है। हालांकि हमीरपुर सीट पर अभी कोई सहमति नहीं बन पाई है और मंडी सीट से लगभग प्रतिभा सिंह का नाम तय माना जा रहा है। लेकिन इसमें एक बात यह भी है कि अगर प्रतिभा सिंह मुकर जाती है, जिस तरह की स्टेटमेंट्स अभी सामने आई हैं, कंफ्यूजन ही कार्यकर्ताओं में, पदाधिकारियों में बना हुआ है कि प्रतिभा सिंह चुनाव लड़ेगी मंडी संसदीय क्षेत्र से या नहीं, तो कौल सिंह ठाकुर पर भी कांग्रेस अपना दाव यहां पर जरूर खेल सकती है। अगर कांगड़ा की बात करें तो रघुवीर सिंह बाली का नाम भी चर्चाओं में है, लेकिन ये भी माना जा रहा है कि सिटिंग एमएलए पर दाव खेलने से कांग्रेस अभी बच सकती है। जो मौजूदा परिस्थितियां चल रही हैं राजनीति को लेकर, उसे देखते हुए तो फिर यहां आशा कुमारी का नाम भी लगभग तय माना जा रहा है, यानी कि कांगड़ा से आशा कुमारी की दावेदारी भी एक तरह से अभी मजबूत ही मानी जा रही है। सिटिंग एमएलए को शायद ही यहां कांग्रेस चुनावी मैदान में उतारेगी, ऐसी कुछ संभावनाओं को देखते हुए। और कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष प्रतिभा सिंह भी दिल्ली के लिए रवाना हो गई हैं। हालांकि जो मुख्यमंत्री सुक्खू हैं ये भारत जोड़ो न्याय यात्रा में शामिल होने के लिए गए थे और महाराष्ट्र से अब ये भी दिल्ली वापस लौटेंगे। अगले कल हाईकमान के साथ बैठक होने वाली है। पहले स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक है और दूसरी बैठक जैसा कि हमने कहा सेंट्रल इलेक्शन कमेटी की है। तो इसमें प्रत्याशियों को लेकर चर्चा होगी, प्रत्याशियों के नाम एक तरह से फाइनल होने वाले हैं। कम ही समय क्योंकि दोनों राजनीतिक दलों के पास अब रह गया है प्रत्याशी चुनने के लिए। खैर भाजपा की ओर से तो दो नाम पहले ही तय हो चुके हैं, लेकिन दो अभी भी नहीं हो पाए हैं लोकसभा चुनावों के लिए और अब उपचुनाव भी होना है, तो ऐसे में किसे मौका दिया जाता है किसे नहीं दिया जाता है ये भी देखना होगा, क्योंकि बागी विधायकों को तो देखिए कोई राहत भी अभी नहीं मिली है सुप्रीम कोर्ट से जैसा कि वो चाह रहे थे। तो अब उपचुनाव लड़ना है नहीं लड़ना है, इस पर भी बागी विधायकों को जल्दी ही सबका कंफ्यूजन दूर करना होगा और एक तरह से स्थिति स्पष्ट करनी होगी। तो ये देखिए अगले कल का दिन कुछ इस तरह से रहने वाला है। पॉलिटिकल मूवमेंट कैसी रहेगी इससे संबंधित जानकारी हमने आपको दी है। अब 1500 के फॉर्म्स पर आना चाहेंगे। 1500 रुपए के लिए महिलाओं की ओर से फॉर्म भरे जरूर जा रहे हैं, लेकिन बड़ा विवाद इसमें भी उठ गया है और देखिए, ये हालांकि जो स्कीम थी पहले ही नोटिफाई कर दी गई थी, यानी कि कोड ऑफ कंडक्ट लगने से पहले ही ये स्कीम नोटिफाई हो गई थी, लेकिन उसके बावजूद भी विवाद इसलिए उपजा है। बार बार भाजपा की ओर से ये कहा जा रहा है कि आचार संहिता लगने के बाद ये फॉर्म क्यों भरवाए जा रहे हैं, जबकि मुख्य निर्वाचन अधिकारी मनीष गर्ग ने ये भी पहले क्लियर किया था कि देखिए, जब कोई स्कीम पहले ही नोटिफाई हो गई हो, कोड ऑफ कंडक्ट लगने से पहले नोटिफाई हो गई है, तो उसमें प्रक्रिया जारी रहेगी, लेकिन शर्त ये रहती है कि कोई नया लाभार्थी उसमें ऐड नहीं होता, यानी कि नए लाभार्थी अभी इस स्कीम में भी ऐड नहीं किए जा सकते हैं उनके कहे मुताबिक। तो इस वजह से कंफ्यूजन काफी ज्यादा बढ़ गया है। जो मनीष गर्ग की ओर से कहा गया है उसके मुताबिक तो ये भी समझा जा सकता है कि जो अभी फॉर्म भरे जा रहे हैं तो उसमें महिलाओं को राशि मिलना शुरू नहीं हो सकता है अगले महीने से या इस महीने से, बल्कि उसके लिए फिर उन्हें जून महीने तक का इंतजार करना होगा, क्योंकि नया लाभार्थी ऐड नहीं होगा, इसका मतलब यही है। लेकिन इस वजह से जो विवाद उठा है, जो भाजपा ने कुछ एक सवाल उठाए हैं फॉर्म भरने पर, अब फील्ड के ऑफिसर्स परेशान हो गए हैं, जो फील्ड में अधिकारी हैं उन्हें यही समझ नहीं आ रहा है कि फॉर्म आगे देना है या नहीं देना है। ई सोमसा के निदेशक से जब हमने बात की तो उन्होंने ये स्पष्ट किया कि स्कीम तो पहले ही नोटिफाई हो गई थी और सरकार ने ऐसे कोई आदेश उन्हें नहीं दिए हैं कि फॉर्म अभी नहीं भरवाने हैं, इसलिए वो फॉर्म फिल करवाने के लिए आगे फॉर्म्स की सप्लाई अभी भी कर रहे हैं, यानी कि फॉर्म्स अभी भी आगे भेजे जा रहे हैं सरकार से भी, क्योंकि अभी तक इस तरह के कोई आदेश जारी नहीं हुए हैं। भाजपा की ओर से आरोप ये भी लगाया जा रहा था कि जो चित्र उसमें प्रकाशित किए गए हैं मुख्यमंत्री का और पूर्व प्रधानमंत्री का, वो भी नहीं हटाए गए हैं। लेकिन पिछले कल भी हमने चेक किया था तो विभाग की ओर से ये फोटोज यहाँ हटा दिए गए हैं और ये जरूरी था क्योंकि ये एक बड़ा उल्लंघन भी यहाँ आचार संहिता का माना जाता है। लेकिन जो प्रकाशित फोटो थे फॉर्म पर या वेबसाइट पर भी, उन्हें भी हटा दिया गया है। ये दावा विभाग ने भी किया है। खैर, हमने ये चेक खुद भी किया था पिछले कल सभी डिपार्टमेंट्स को लेकर, क्योंकि जानकारी हम लाए थे कि किसने अभी तक फोटोज हटाए हैं और किसने नहीं हटाए हैं। और अब मुख्यमंत्री सुक्खू की बात करें तो इन्होंने भी दिल्ली में अपनी स्टेटमेंट दे दी है। आ, मीडिया से बातचीत करते हुए इन्होंने साफ तौर पर यह कहा कि पहला चरण इस स्कीम का फरवरी में ही शुरू कर लिया गया था। लाहौल स्पीति की महिलाओं को पंद्रह सौ रुपए मिलना शुरू हो गया है। साठ वर्ष से अधिक जो महिलाएं हैं उन्हें कब से लेकर यहाँ पंद्रह सौ रुपए दिए जा रहे हैं। तो ये कोई नई स्कीम नहीं है और ना ही कोड ऑफ कंडक्ट के बाद लाई गई है, पहले से स्कीम शुरू कर दी गई थी, उसे ही जारी रखा जा रहा है। लेकिन ये जो एक बात यहाँ मुख्य निर्वाचन अधिकारी मनीष गर्ग ने कही है कि कोई नया लाभार्थी ऐड नहीं हो सकता है, तो सीधे तौर पर इसके मायने अब यही निकल रहे हैं कि भले ही फॉर्म भर दिए जाएंगे, लेकिन उन फॉर्म्स पर फैसला फिर जून के बाद ही होगा जब आचार संहिता हटेगी। आज देखिए किस तरह का माहौल पंद्रह सौ के फॉर्म को लेकर बना रहा है, ये भी बता देते हैं। नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर का ये कहना था कि उन्होंने इसकी शिकायत चुनाव आयोग को भेज दी है, जो हो रहा है ठीक नहीं है। हर बार चुनाव से पहले कांग्रेस इसी तरह के फॉर्म फिल करवाती है महिलाओं से और बाद में फिर दिया उन्हें कुछ नहीं जाता। ये केवल गुमराह करने के लिए इस तरह का ऐलान किया जाता है और फॉर्म निकाले जाते हैं। कुछ एक विधानसभा क्षेत्रों में डीसी को भी ज्ञापन सौंपा गया है। अगर हम घुमारवीं की बात करें तो वहां पूर्व मंत्री राजेंद्र गर्ग की अगुवाई में ज्ञापन सौंपा गया जिलाधीश को और ये भी कहा गया है कि इस पर रोक लगाई जानी चाहिए, आचार संहिता का उल्लंघन हो रहा है। अब कोड ऑफ कंडक्ट के बाद ये फॉर्म नहीं फिल होने चाहिए और जो फोटो प्रकाशित की गई है फॉर्म पर या वेबसाइट पर डिपार्टमेंट की डिपार्टमेंट में, उसे भी हटाने के आदेश यहाँ पर जारी होने चाहिए। लेकिन ये जैसा कि हम कह रहे हैं, जो फोटो प्रकाशित किए भी गए थे उन्हें हटा दिया गया है। अब इसके बाद क्या कुछ होता है, क्योंकि चुनाव आयोग को शिकायत जा चुकी है, क्या फॉर्म भी अब इसके बाद फिल नहीं हो पाएंगे, ये देखना होगा। या फिर जैसा कि यहाँ पर मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने कहा है कि स्कीम तो जारी रहेगी लेकिन नया लाभार्थी ऐड नहीं होगा, तो उसके मुताबिक कोई फैसला होने वाला है। देखिए, चुनाव आयोग पूरी तरह से एक्शन मोड पे अब नजर आ रहा है। जैसे ही लोकसभा चुनावों को लेकर शेड्यूल जारी हुआ है, चुनाव आयोग ने कुछ राज्यों में यहाँ नई नियुक्तियां भी की है और कुछ एक बड़े अधिकारियों को उनके पद से हटा भी दिया है। अगर हिमाचल की बात करें तो हिमाचल के होम और विजिलेंस के सेक्रेटरी डॉक्टर अभिषेक जैन को हटाने के आदेश दिए हैं। आयोग के आदेशों के बाद मुख्य सचिव ने अभिषेक जैन को गृह एवं विजिलेंस सचिव के पद से हटा दिया है। हालांकि जो अन्य कार्यभार है वो उनके पास ही रहेंगे, क्योंकि ये वित्त सचिव के साथ साथ IT, labour and employment, युवा सेवा और खेल, प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी विभागों के भी सचिव हैं और मुख्यमंत्री के सेक्रेटरी भी हैं। तो खैर ये कार्यभार इनके पास ही रहने वाले हैं, लेकिन जो आदेश जारी हुआ था उस पर एक तरह से अमल किया गया है। होम और विजिलेंस के सेक्रेटरी पद से डॉक्टर अभिषेक जैन को हटा दिया गया है और मुख्य सचिव ने भी जल्दी ही इस पर आगे ऑर्डर पास कर दिए थे। हाटी समुदाय से जुड़ी भी एक जानकारी हम लेकर आए हैं, क्योंकि सिरमौर जिले के ट्रांसगिरी क्षेत्र के हाटियों को जनजाति का दर्जा देने को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई टल गई है। हाईकोर्ट ने इस संबंध में जारी कानून के अमल पर रोक लगा रखी है। कोर्ट ने अगली सुनवाई तक इस रोक को बढ़ाने के आदेश जारी किए हैं। कोर्ट ने जनजातीय विकास विभाग Himachal Pradesh के 1 जनवरी 2024 को जारी उस पत्र पर भी रोक लगाई है, जिसके तहत उक्त क्षेत्र के लोगों को जनजातीय प्रमाण पत्र जारी करने बाबत जिलाधीश सिरमौर को आदेश जारी कर दिए गए थे। मुख्य न्यायाधीश एम एस रामचंद्र राव व न्यायाधीश ज्योत्सना रिवाल की खंडपीठ के समक्ष सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान केंद्र सरकार द्वारा इस मामले से जुड़ी याचिकाओं का जवाब दायर करने करने के लिए अतिरिक्त समय की मांग की गई है, जिस कारण मामले पर सुनवाई 27 मई के लिए टल गई।